नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे बीपीएससी ट्री का जो एग्जाम 26 अगस्त 2023 को हुआ था कक्षा नौवीं दसवीं Class Teacher के लिए, उसके क्वेश्चन पेपर पर हम चर्चा करेंगे कि आखिरकार किस तरीके का प्रश्न पूछा गया था और हमें आगामी परीक्षा की तैयारी करते हुए किन-किन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। हमने इस प्रश्न पत्र को पहले भी आप सभी के सामने डिस्कस किया था, बस ये दिखाने के लिए कि किस तरीके से सवाल बीपीएससी ट्री में पूछे जा रहे हैं नौवीं दसवीं की कक्षा में या फिर ग्यारहवीं बारहवीं की क्लास में। तो आज मैं पूरा आंसर के साथ आप सभी से बात करूंगा और आप सभी देखेंगे कि हम जो हिंदी के कुल 75 प्रश्नों पर रोज प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, वो प्रैक्टिस सेट किस दिशा में जा रहा है, क्योंकि हमारा यहाँ पर आप सभी से जुड़ने का एक ही उद्देश्य है कि आपकी मंजिल की तरफ दिशा हो, ये ना हो कि हम दूसरे तरफ भटक जाएं। तो हम देखें कि नौवीं दसवीं क्लास में जो सिलेबस में बीपीएससी ने लिखा है कि एनसीईआरटी या फिर एससीईआरटी पैटर्न पर आधारित प्रश्न पत्र होगा, तो क्या सही में ये प्रश्न पत्र उसी पैटर्न पे है या फिर जिसके माध्यम से हम प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, जिसमें कि कुल 75 प्रश्नों पर हमने अभी तक 4 प्रैक्टिस सेट कर लिया है और आगे अभी आने की पूरी संभावना है। जो विद्यार्थी छठी से लेकर आठवीं तक की तैयारी कर रहे हैं उनको भी ये प्रैक्टिस सेट विधिवत तरीके से और बहुत ही गंभीरता से देखने की जरूरत है, ताकि समय रहते वो भी अलर्ट हो जाए। ग्यारहवीं बारहवीं की जो तैयारी कर रहे हैं वो भी देखें तो कोई दिक्कत नहीं। साथ में जो विद्यार्थी ई एम आर एस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो 75 क्वेश्चंस वाला जो भी प्रैक्टिस सेट चल रहा है वो एक तरीके से मैं रामबाण मानकर चल रहा हूं, क्योंकि उसी पैटर्न पर सवाल आएगा। उसका तो मुझे पूरा विश्वास है कि उसी पैटर्न पर आएगा। लेकिन बीपीएससी का जब मैं क्वेश्चन पेपर देख रहा था तो मुझे एक जमाने में कानपुर में एक क्रिकेट मैच हुआ था, जहां की जो पिच थी काफ़ी ख़राब थी, वहां पर बल्लेबाजी या फिर गेंदबाजी बहुत ही आउट ऑफ कंट्रोल, खासतौर से गेंदबाजी हो रही थी, बैट्समैन को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो इस प्रश्न पत्र को मैंने देखा तो यही लगा कि अच्छे अच्छे विद्यार्थी ऐसे प्रश्न पत्र को हल करने में काफ़ी कठिनाई महसूस करेंगे। और इसकी आंसर की को हमने देखा तो आपके प्रश्न पत्र में कुल 80 प्रश्न आएंगे, जिसमें से 15 क्वेश्चंस का आंसर तो ई था। अब आपके दिमाग में आ गया होगा कि बीपीएससी के पेपर में कुल 5 ऑप्शन रहेंगे। आमतौर पर हम देखते हैं कि अलग-अलग परीक्षाओं में कुल 4 ऑप्शन होते हैं, लेकिन बीपीएससी ने थोड़ा सा अलग ट्रैक अपनाते हुए कुल 5 ऑप्शन दिए हैं। हालांकि 5 ऑप्शंस सीजीपीएससी का जब मैंने एग्जाम दिया हुआ था असिस्टेंट प्रोफेसर का, तो वहां पर भी 5 ऑप्शन थे। तो 5 ऑप्शन वाले कई बार पेपर बहुत कठिन हो जाते हैं। और जैसा कि मैं बता रहा था कि 80 में 15 क्वेश्चंस का आंसर तो ई था।
यानी कि आप देख रहे हैं कि पैंसठ सवाल सही सही अलग अलग ऑप्शन थे, लेकिन पंद्रह में ई आंसर जिस ऑप्शन में था वो सही था। तो ये भी चीजों को आपको, इन बारीकियों को बिल्कुल ध्यान में रखना है कि किस तरीके से हमें एग्जाम हॉल में परफॉर्मेंस करना है और जो भी पेपर पूछा गया वो कैसे। बाकी जो भी यहाँ पर प्रैक्टिस सेट करवाया जा रहा है उसका भी आप मूल्यांकन जरूर इस लेक्चर के बाद करेंगे। चलते हैं, बात करते हैं सीधे प्रश्न के ऊपर। प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि राजस्थानी भाषा का उद्भव अपभ्रंश के किस क्षेत्रीय रूप से हुआ है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भाषा विज्ञान से रिलेटेड सवाल पूछ लिया गया कि राजस्थानी भाषा का विकास या उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है। ऑप्शन दिया गया अर्धमागधी अपभ्रंश, शौरसेनी अपभ्रंश, ब्राचड़ अपभ्रंश, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। ये जो दो ऑप्शन है दोनों, ये हर प्रश्न में आपको दिखाई पड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर राजस्थानी भाषा को आप पढ़े होंगे, राजस्थानी हिंदी को पढ़े होंगे, तो तुरंत आप बता देंगे कि इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, शौरसेनी अपभ्रंश से राजस्थानी भाषा का विकास माना जाता है। तो ये एकदम से क्लियर हो गया कि ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है कि राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे। ऑप्शन दिया गया है A P Sharma, J B Varghese, V G Kher, उपयुक्त में से एक से अधिक और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राजभाषा आयोग जिसका गठन 1955 ईस्वी में किया था और उसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सही जवाब है यहाँ पर कि बीजी खेर, इनका नाम है बाल गंगाधर खेर। ठीक है, तो इसको आप जरूर ध्यान में रखिए, कई बार पूरा नाम भी लिख देता है और कई बार शॉर्ट नाम भी लिखता है। तो ये दोनों प्रश्न तो एकदम सीधे सीधे थे, आगे और घुमाने वाले प्रश्न आपको दिखाई पड़ेंगे, जिसमें कि ये प्रश्न यहाँ पर आ गया कि निम्नलिखित में से कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी की नहीं है। ये ऐसा प्रश्न है जिसको आप पढ़ेंगे बार बार आपको चक्कर सा आएगा कि बार बार आपको लगेगा कि ब्रज भाषा भी है, बांगरू भी है, कन्नौजी भी है, हमें बताना कि कौन नहीं है। नहीं पर ज्यादा जोर देना है और पेपर बनाने वाले ने नहीं को बोल्ड भी किया हुआ है, ज्यादा इसको हाईलाइट किया है। तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर होगा कि ऑप्शन ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि पश्चिमी हिंदी की बोली कौन नहीं है, तो सभी हैं इसमें। ठीक है, तो इस तरीके से इसका प्रश्न का उत्तर क्या हुआ, आप देख रहे हैं कि किस तरीके से घुमाया गया। तो इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन ई, उपरोक्त में से कोई नहीं इसमें से सही है। अब उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। और बाकी जितने भी यहाँ पर ऑप्शन में दिए गए सब पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत है। बांगरू का एक और नाम है हरियाणवी, आप अच्छे से जानते होंगे। बाकी ब्रज भाषा, कन्नौजी, इन सभी का संबंध पश्चिमी हिंदी से है। हमें बताना है कि नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शन ई इसका सही जवाब हो गया। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र खड़ी बोली का नहीं है? खड़ी बोली का कौन सा क्षेत्र नहीं है? ऑप्शन दिया गया सहारनपुर, मुरादाबाद, बरेली, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं।
हमने देखा कि बहुत कम ऐसा आ, आंसर दिखाई पड़ा जिसका आंसर डी हो, किसी का नहीं रहा। बहुत रेयर केस में हम देखेंगे आगे कि है कि नहीं है, ज्यादातर के आंसर ए बी सी और ई तक ही सीमित रहे हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया कि खड़ी बोली का क्षेत्र नहीं है, तो देखिए सहारनपुर है, मुरादाबाद भी है, ठीक है, आ, हमें बताना कि नहीं है, तो सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, बरेली जो है वो खड़ी बोली का नहीं है बल्कि ब्रज भाषा का क्षेत्र है। खड़ी बोली के अगर क्षेत्रों को हम देखें तो ज्यादातर आप जानते हैं कि खड़ी बोली का जो क्षेत्र है, अगर हम देख कर बताएं क्योंकि हजारों बच्चे जुड़े हुए हैं तो देखकर बताना ज्यादा बेहतर होगा। जिसे हम पढ़ते हैं कि रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, मेरठ, सहारनपुर, देहरादून, अंबाला, ठीक है, मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर जो मेरठ के आसपास में है, पटियाला, ये सब खड़ी बोली के अंतर्गत आते हैं। खड़ी बोली का एक दूसरा नाम कौरवी भी है, ठीक है ना, ये ध्यान में रख लीजिए। बरेली बहुत ज्यादा दूर नहीं है इन एरियाओं से, इन क्षेत्रों से, लेकिन क्योंकि यहाँ से भाषा बदल जाती है और वो ब्रज भाषा हो जाती है। तो ब्रज भाषा कहाँ कहाँ बोली जाती है, देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में भी बोली जाती है, मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच कुछ इलाकों में बोली जाती है। तो यहाँ पर बरेली के साथ साथ कौन कौन से और जिले हैं उनको आप ध्यान में रख सकते हैं। मथुरा है, आगरा, अलीगढ़, मैनपुरी, एटा, बदायूं और बरेली, ये जो एरिया है ये सब ब्रज भाषा का है, ठीक है। तो प्रश्न के अनुसार कौन नहीं पूछा गया तो सही जवाब हो गया ऑप्शन सी। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है, प्रश्न नंबर 45, ठीक। यहाँ पर देखिए सवाल पूछा गया है सुमेलित वाले से, और हम जब से प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं तब से सुमेलित वाले किसी न किसी प्रश्न से टकरा रहे हैं। यहाँ पर देखिए दिया गया है, एक तरफ बोली का नाम दिया गया है और एक तरफ क्षेत्र का नाम दिया गया है। तो अवधि आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि ये इलाहाबाद यानी ए का तीन होना चाहिए। बुंदेली का संबंध झांसी, ठीक, ब्रज भाषा का संबंध अभी हमने पढ़ा मथुरा, और छत्तीसगढ़ी का संबंध बिलासपुर। तो इस तरीके से अगर हम विकल्पों को देखें तो हमारा सही होना चाहिए यहाँ पर तीन एक चार दो। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे कि पहले ही दे दिया है कि जो कूट मिलाना है हमें, ए का तीन कहीं नहीं आपको दिखाई पड़ रहा है। ये देखिए प्रश्न कितना लंबा हो जा रहा है, इसलिए मुझे खींचना भी पड़ रहा है। ए का तीन कहीं भी आपको नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो इस तरीके से इसका जो यहाँ पर सही जवाब हो रहा है, इसका भी जवाब हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। आप देख रहे हैं ये बहुत झटके में हल करने वाला क्वेश्चन नहीं है, ये झटके में हल करके आगे बढ़ जाए।
तो देखिए, पहले परीक्षाओं में आता था कि जो सही मिलान होता था वो ऑप्शन हो जाता, लेकिन यहाँ पर बीपीएससी ने थोड़ा सा पिच में परिवर्तन किया है और ये दो ऐसे फील्डर लगा दिए हैं जो कि हर आप परीक्षा में देख रहे हैं कि तैनात हैं, हर मतलब प्रश्न में तैनात दिखाई पड़ रहे हैं। तो देखिए इसका भी सही जवाब क्या हो गया, उपयुक्त में से कोई नहीं। लेकिन सही मायने में तो हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि कौन सी बोली किस एरिया में बोली जाती है। ठीक है, चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, पूछा गया कि हिंदी भाषा के विकास के लिए विशेष निर्देश या निदेश भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद 343 से लेकर 351 के बीच में तमाम बातें कही गई हैं, लेकिन अगर हम हिंदी भाषा के विकास के दृष्टिकोण से देखें तो अनुच्छेद 351 के बीच में यह बात कही गई है। इस तरीके से इसका जो सही जवाब हो गया ऑप्शन ए हो गया। बाकी नीचे ऑप्शन को पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, आप देख रहे हैं कि एक एक पेज में केवल दो ही प्रश्न आ रहे हैं, इतने बड़े बड़े प्रश्न बीपीएससी ने बनाना शुरू कर दिया। ऐसा नहीं है कि जो प्रश्न पूछा गया है उसे आप बिल्कुल नहीं जान रहे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा पैटर्न में बदलाव हुआ है और उसी हिसाब से आपको चलना है। क्योंकि आप जैसे मैं तो बहुत क्रिकेट को फॉलो भी करता हूँ और उसको जीता भी हूँ। आप देखते हैं कि बहुत अच्छे अच्छे बैट्समैन कई जगह पे दोहरा शतक तेरह शतक भी लगाते हैं और कई जगहों पे उन उनका बल्ला किनारा भी दे बैठता है और आउट भी हो जाते हैं। तो ये वैसा ही पेपर है जिसमें कि बल्ले का किनारा लगना बहुत यहाँ पर संभावित हो जाता है। तो चलते हैं, देखते हैं अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि अब तक की जानकारी के अनुसार हिंदी भाषा में हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का सबसे पहला प्रयास किस विद्वान का है? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है जॉर्ज ग्रियर्सन, शिव सिंह सेंगर, रामचंद्र शुक्ल और दो ऑप्शन जो मैं पहले से ही बोल दे रहा हूं, अगर नहीं भी बोलूंगा तो आप अपने मन में इसको जरूर बोल लीजिए। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया कि हिंदी भाषा में, हिंदी भाषा में जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदी साहित्य का जो पहला इतिहास लिखा गया था वो हिंदी भाषा में नहीं बल्कि फ्रेंच में लिखा गया था। ये भी बहुत आश्चर्यजनक बात है कि एक फ्रेंच का व्यक्ति ने हिंदी भाषा का इतिहास लिखा, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, लेकिन हिंदी में किसने लिखा? तो जो ऑप्शन दिए गए हैं उस ऑप्शन के आधार पे सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, शिव सिंह सेंगर ने लिखा शिव सिंह सरोज नाम से इतिहास। इस तरीके से इसका बी ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। अगला प्रश्न जो कि जाना माना है, हमने आचार्य रामचंद्र शुक्ल पे जो भी एमसीक्यू करवा रहा था या फिर प्रैक्टिस सेट हम बनाकर प्रस्तुत कर रहे थे, वहीं से ये एक तरीके से सवाल उठा लिया गया कि चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। यह विचार किस विद्वान का है? तो जो विद्यार्थी मुझसे पुराने समय से जुड़े हुए हैं वो तुरंत बता देंगे कि सर जी आपने बिल्कुल सही बताया था कि काल विभाग, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास ग्रंथ है, काल विभाग वाले सेक्शन में इस बात को कहा गया है। सही जवाब हो गया ऑप्शन ए, रामचंद्र शुक्ल का ये कथन है कि चित्रवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। ये क्या ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो गया। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है और आप देखेंगे कि इस चैनल पर हिंदी नवरत्न जो भी परीक्षोपयोगी पॉइंट है आपको मिल जाएंगे। पता नहीं आप लोग कितना इस पे समय देते हैं, मुझे बिल्कुल इसका कुछ आइडिया नहीं है, लेकिन कुछ विद्यार्थी हैं जो लगातार जुड़े हुए हैं और वो अब सफल भी हो रहे हैं। तो चलते हैं, बात करते हैं। यहाँ पर पूछा गया कि मिश्र बंधु द्वारा लिखित हिंदी नवरत्न में इनमें से किस कवि को स्थान नहीं मिला है। ऑप्शन दिया गया गोस्वामी तुलसीदास, सूरदास, मलिक मोहम्मद जायसी और दो ऑप्शन जो है कि एक से अधिक और कोई नहीं। ये दोनों ऑप्शन हर प्रश्न में आपको दिखाई पड़ेंगे। अब बात आते हैं कि हिंदी नवरत्न जो है, ठीक है, हिंदी नवरत्न जो 1910 ईस्वी में लिखी गई मिश्र बंधुओं द्वारा। मिश्र बंधु कौन कौन से थे ये भी आपके दिमाग में आ गया होगा कि सुखदेव बिहारी, गणेश बिहारी और श्याम बिहारी मिश्र बंधुओं के। अभी यहाँ पर हिंदी नवरत्न से रिलेटेड आ रहा है, पता चला कि आगे वाले एग्जाम में मिश्र बंधु ही इसमें शामिल हो गए। ठीक है, तो हर एंगल से प्रश्न को देखना है, प्रश्न में ही कई ठो प्रश्न आपको आगे की परीक्षाओं में दिख सकते हैं। अब बात करते हैं कि हिंदी नवरत्न में आखिरकार कौन नहीं शामिल है। सही जवाब है इसका ऑप्शन सी, मलिक मोहम्मद जायसी हिंदी नवरत्न में नहीं शामिल है। बाकी तुलसीदास हैं, सूरदास हैं। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे कि देव बिहारी और किताब में लिखा गया कि त्रिपाठी बंधु, और इसी में दो त्रिपाठी बंधु हैं, मतिराम है और भूषण है। ठीक है, तो इनको एक ही माना गया है। इसके बाद हैं केशवदास। ठीक, राइटिंग पर मेरे मत जाइएगा क्योंकि मुझे समय का आप लोगों का ध्यान है, इसलिए मैं जल्दी जल्दी लिखता हूँ, वरना मेरी राइटिंग बहुत ही अच्छी है। और ठीक है ना, ध्यान में रखते हुए मैं जल्दी जल्दी लिख दे रहा हूँ। ठीक है ना, भारतेंदु, ठीक, इस तरीके से आप देख रहे हैं कि एक दो यहाँ चार पाँच छः सात आठ और नौ। जरूरी है कि आप तथ्यों से अच्छे से परिचित हों, बाकी मेरी राइटिंग मेरे पास और आपकी राइटिंग आपके पास, मेन आपको मंजिल मिल जाए। तो नौ रत्न कौन कौन से हैं आपने देख लिया, उसमें मलिक मोहम्मद जायसी का नाम आप कहीं भी नहीं देख रहे हैं। तो इस तरीके से इसका सही जवाब क्या हो गया, ऑप्शन सी हो गया। तो अभी ऑप्शन तीनों में ये लोग थे, बाद में ये लोग भी शामिल हो सकते हैं। तो किसी तरीके से भी प्रश्न बन सकता है, हम प्रश्नों को भी देख रहे हैं, साथ में उत्तरों को भी देख रहे हैं। अब देखिए अगला जो सवाल आ गया कि पंडित विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने उत्तर मध्यकाल को किस नाम से अभिहित किया है या नाम से पुकारा है। ऑप्शन दिया गया श्रृंगार काल, रीतिकाल, कलाकाल और दो जो ऑप्शन है कि एक से अधिक उपयुक्त में से कोई नहीं। अब विश्वनाथ प्रसाद मिश्र उत्तर मध्यकाल को किस नाम से पुकारते हैं? अब उत्तर मध्यकाल आपके मन में तुरंत आना चाहिए, रीतिकाल। इसी का दूसरा नाम क्या है? रीतिकाल नाम। और हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ेंगे तो आदिकाल और रीतिकाल को लेकर तमाम विद्वानों ने अलग अलग उसके नामकरण किए। जब मैं बीए के बच्चों को पढ़ाता हूँ तो भी ये बात करता हूँ, और आप लोग तो बहुत बड़े बच्चे हैं तो आपको बस संकेत करके मैं छोड़ दूं तो भी आप ध्यान में रख पाएंगे। तो रीतिकाल को विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने क्या कहा? श्रृंगार काल कहा। इसी से जुड़ा हुआ एक प्रश्न और पूछा जाता है कि श्रृंगार काल कहने का सुझाव किसने दिया था? तो यहां पर इसका आंसर हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। उन्होंने लिखा है कि रीतिकाल को श्रृंगार काल भी कहा जा सकता है। तो उन्होंने केवल संकेत कर दिया और उसको विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने एक नाम दे दिया। तो ज्यादातर परीक्षा में यह सवाल आने लगा। बाकी जितने भी नाम है, कलाकाल भी कहा गया रीतिकाल को किसने कहा है, आपका दिमाग तुरंत वहां पहुंच गया होगा। जी बिल्कुल, रमाशंकर शुक्ल रसाल ने कहा इसको रीतिकाल को कलाकाल। ऐसे ही पढ़ना है, बहुत ज्यादा जोर लेकर नहीं पढ़ना है। बाकी आप देख रहे हैं कि ये क्वेश्चन पेपर जो है इसमें आप पूरा हिंदी साहित्य का इतिहास इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से समझ पाएंगे। चलते हैं आगे, बात करते हैं कि भारतीय पत्रकारिता का पितामह किसे माना जाता है। ऑप्शन दिया गया है जेम्स हिक्की, गणेश शंकर विद्यार्थी, मदन मोहन मालवीय, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हमें बताना है कि इसमें भारतीय पत्रकारिता का पितामह किसे कहा जाता है। सही जवाब हो गया जेम्स हिक्की को भारतीय पत्रकारिता का पितामह कहा जाता है। अगर इसमें मान लीजिए भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाम रहता तो थोड़ा सा ये प्रश्न और क्लिष्ट हो जाता, लेकिन आपको अभी ध्यान में रखना है जेम्स हिक्की। अगला प्रश्न पूछा गया यहाँ पर कथन के तौर पर है कि तात्पर्य यह है कि छायावाद जिस आकांक्षा का परिणाम था उसका लक्ष्य केवल अभिव्यंजना की रोचक प्रणाली का विकास था। छायावाद के संबंध में यह विचार किस विद्वान का है? तो ऑप्शन दिया गया है नगेंद्र, पंडित शांति प्रिय द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल। तो इससे तो एक पता आपको चल रहा है कि आगामी परीक्षाओं में छायावाद से रिलेटेड, चाहे वो नगेंद्र की परिभाषा हो, शांति प्रिय द्विवेदी की परिभाषा हो, रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा हो, नंददुलारे वाजपेयी की परिभाषा हो, नामवर सिंह की परिभाषा हो, सबको आपको एक नजर आपको दौड़ा लेना चाहिए। और जो बच्चे रेगुलर तैयारी कर रहे हैं वो मैं बोल क्या रहा हूं उनके दिमाग में आ रहा होगा कि हाँ ये ये उन्होंने कहा। अब ये जो कथन है कि तात्पर्य यह है कि छायावाद जिस आकांक्षा का परिणाम था उसका लक्ष्य केवल अभिव्यंजना की, यहां पर जोर देकर कहा गया है अभिव्यंजना की रोचक प्रणाली का विकास था। किसका ये विचार है ये हमें बताना है। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, रामचंद्र शुक्ल का। जब किसी भी प्रश्न के ऑप्शन में रामचंद्र शुक्ल हो तो थोड़ा सा उन पे तो आपको ध्यान देना ही पड़ेगा। सही जवाब हो गया शुक्ल जी। मान लीजिए आप इस प्रश्न को लेकर बहुत दिमाग लगाएंगे, इधर उधर करेंगे तो हो सकता है कि इसका आंसर गलत हो जाए, इसलिए शुक्ल जी हैं तो मुमकिन है। तो इस तरीके से भी आपको थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना है। चलते हैं आगे, बात करते हैं अगला जो प्रश्न है यहाँ पर कि इनमें से किस जैन कवि को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है? किस जैन कवि को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है? ऑप्शन दिया गया पुष्पदंत, स्वयंभू, हेमचंद। उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसको तो आपको अपने दिमाग में पहले से ही फीड कर लेना है। तो किसको कहा गया? सही जवाब है ऑप्शन बी, स्वयंभू को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। और ध्यान में रखिए पुष्पदंत को भी अपभ्रंश का कुछ कुछ कहा जाता है, ठीक है, व्यास इत्यादि इनको कहा गया है, लेकिन वाल्मीकि अगर देखा जाए तो सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, स्वयंभू। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित दार्शनिक मतों को उनके प्रवर्तक आचार्यों के साथ सुमेलित कीजिए तथा सही कूट का चयन कीजिए। अब हमें बताना है, तो ये प्रश्न इस तरीके के प्रश्न थोड़े लंबे हो जाते हैं, इसलिए मैं थोड़ा इसको छोटा कर देता हूं। यहाँ पर देखिए दार्शनिक मत दिया गया है, विशिष्टाद्वैतवाद, शुद्धाद्वैतवाद, अद्वैतवाद, द्वैताद्वैतवाद। तो तुरंत आप मिलाना शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो विशिष्टाद्वैतवाद रामानुचार, रामानुजाचार्य, शुद्धाद्वैतवाद वल्लभाचार्य, अद्वैतवाद शंकराचार्य, द्वैताद्वैतवाद निम्बार्काचार्य। तो एक बार हम यहाँ पर नोट कर लेते हैं और उसी हिसाब से मिलान करते हैं कि कौन किसका हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मिलान कर लिया कि दो चार एक तीन, आप देख रहे हैं कि ए का दो होना चाहिए, लेकिन ए का दो आपको कहीं नहीं मिल रहा है। तो इस तरीके से ये आंसर किसमें चला जा रहा है? उपरोक्त में से कोई नहीं, जबकि आपने पूरा मेहनत से मिलाया, लेकिन अगर आप ऑप्शन ठीक से नहीं पढ़ेंगे तो इस तरीके के प्रश्नों को नहीं हल कर पाएंगे। तो प्रश्न के साथ साथ ऑप्शन भी ठीक से पढ़ना है। बाकी आगे की परीक्षाओं में, क्योंकि ढेर सारी परीक्षाएं एक साथ तैयार हो गई हैं, सबके डेट आ चुके हैं, तो वहां के लिए भी ये सब जरूर अपने ध्यान में रखिए। चलते हैं आगे, बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पचपन पूछा गया, ठीक है, कि प्रगतिवाद केवल साम्यवादी मार्ग को ही अपनाने के लिए विवश है, जबकि प्रगतिशील किसी भी वाद विशेष से आबद्ध नहीं होता। यह विचार किस विद्वान का है? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है नामवर सिंह, नंदुलारे वाजपेयी, गणपति चंद्रगुप्त, उपरोक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। तो ये बात कही है प्रगतिवाद केवल साम्यवादी मार्ग को ही अपनाने के लिए विवश है, जबकि प्रगतिशील किसी भी वाद विशेष से आबद्ध नहीं होता है। सही जवाब है ऑप्शन सी, गणपति चंद्रगुप्त ने इस बात को कहा है। ठीक है, चलते हैं आगे, बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, प्रपद्यवाद के अंतर्गत इनमें से किस रचनाकार का नाम सम्मिलित नहीं है? प्रपद्यवाद, अभी पिछले प्रैक्टिस सेट में हमने पढ़ा था कि छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, प्रपद्यवाद, ये इनका क्या है, क्रम है। तो एक विद्यार्थी ने, देखिए एक नजर मैं सभी के कमेंट्स को देख लेता हूं, जो बहुत ज्यादा जरूरी कमेंट्स रहता है उसका मैं प्रश्न उत्तर देना चाहता हूं, लेकिन कुछ ऐसे कमेंट्स होते हैं जो कि गलत अभी तथ्यों से भरे पड़े हुए हैं। कहना मैं ये चाह रहा हूं कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं, न जाने वो कौन सी किताब पढ़े हुए हैं। एक विद्यार्थी ने कहा कि प्रपद्यवाद जो है वो प्रयोगवाद के पहले आता है। अब न जाने आप किस किताब में पढ़े हुए हैं, लेकिन आप वहां पर करेक्ट कर लीजिए। प्रपद्यवाद का दूसरा नाम क्या है? नकेनवाद। और ये नकेनवाद जो है तीन व्यक्तियों के नाम से जुड़कर बना हुआ है। वो तीनों व्यक्तियों में वही पूछा जा रहा है कि कौन नहीं है। तो नलिन विलोचन शर्मा, नंद किशोर आचार्य, केसरी कुमार, और जो दोनों ऑप्शन है इनको आप खुद से पढ़ लीजिए। तो देखिए यहाँ नलिन विलोचन शर्मा है, नंद किशोर आचार्य नहीं है और केसरी कुमार है। अब तीसरा जो व्यक्ति है उसका नाम है नरेश, सिर्फ इनका नाम है नरेश, और अपने से कुमार जोड़ लें तो हो जाएगा, क्योंकि हिंदी में नरेश मेहता भी है लेकिन वो नहीं है, इनका नाम सिर्फ नरेश है। तो नकेनवाद में न से नलिन विलोचन शर्मा, के से केसरी कुमार और न से नरेश कुमार। तो इसका तो सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, नंद किशोर आचार्य का संबंध प्रपद्यवाद से नहीं है। प्रपद्यवाद का दूसरा नाम नकेनवाद, नकेनवाद हो गया। और इसका जो प्रचलन शुरू हुआ था इसको आपको ध्यान में रखना है कि सन 1956 में इन तीनों लोगों ने एक तरीके से प्रयोगवाद और नई कविता से उबने के बाद इस वाद को चलाया है। ये पूरा इतिहास रहा है हिंदी कविता का। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, पूछा गया कि शमशेर मूड्स के कवि हैं, किसी विजन के नहीं, यह कथन किस विद्वान का है? मलयज, नेमीचंद्र जैन, अशोक वाजपेयी और एक से अधिक या फिर कोई नहीं। तो मलयज का मानना था कि शमशेर मूड्स के कवि हैं, किसी विजन के नहीं। विजन मतलब दृष्टि, मूड्स मतलब स्वभाव से यहाँ पर जोड़ा जा सकता है या फिर तो यहाँ पर मलयज जो बहुत कम जीवित रह पाए, बहुत अच्छे आलोचकों में से एक थे, तो इन्होंने इस बात को कहा हुआ है। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठावन, पूछा गया कि इनमें से कौन छायावादी कवि अपने रचना काल के अंतिम दौर में प्रगतिवाद के भौतिक दर्शन के साथ साथ अरविंद दर्शन से प्रभावित हुआ। ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और उपयुक्त में से एक से अधिक कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर सुमित्रा नंदन पंत, जो कि छायावादी भी रहे, प्रगतिवादी भी रहे और बाद में ये अरविंद दर्शन से प्रभावित भी रहे। ठीक है, तो सुमित्रा नंदन पंत, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि में अगर आप पढ़ेंगे तो सुमित्रा नंदन पंत के बारे में ये कोटेशन वहां पर मिल जाएगा। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि भूल कहत नवरस सुकवि सकल मूल सिंगार, यह विचार रीतिकाल के किस आचार्य का है? यह प्रश्न आप सभी के लिए नया होगा और मेरे लिए भी नया था, क्योंकि जब यह वीडियो लेक्चर मैं तैयार कर रहा था तो इस प्रश्न को मैंने देखा और इसका सही उत्तर जो यहाँ पर है कि किस आचार्य का है, तो इसका जो सही उत्तर है कि इसमें से कोई नहीं। तो आपके मन में तुरंत आएगा कि तब कौन होगा। तो इसका जो यहाँ पर सही जवाब है कि ये जो पंक्ति है वो देव के द्वारा कही गई है। देव जो रीतिकालीन कवि हैं उन्होंने लिखा भूली कहत नवरस सुकवि सकल मूल सिंगार। तो देव ने रस पे भी काम किया है, जैसे इनका जो आपने ग्रंथ पढ़ा होगा।
रस विलास। ठीक है, तो इस तरीके से इस पंक्ति को ध्यान में रखिए कि किसका है, किसकी है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है कि इन आचार्यों में से अलंकारवादी आचार्य कौन है? चिंतामणि त्रिपाठी, सोमनाथ, केशवदास, उपयुक्त में से एक से अधिक या फिर कोई नहीं। तो कौन है अलंकारवादी आचार्य? तुरंत आपके मन में आ गया होगा कि इसका तो सही जवाब होगा केशवदास। केशवदास जिन्हों जिनको कि हम अलंकारवादी आचार्य के तौर पर जानते हैं और इनकी खास पंक्ति है कि भूषण बिनु न विराजे कविता बनिता मित। तो क्या आपको ऐसा लग लग रहा होगा कि ये जो प्रश्न है, भले इसकी प्रकृति या पैटर्न चेंज यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा है, लेकिन ऐसा कोई प्रश्न नहीं है जो आप पहले से न जानते हो या फिर न पढ़े हो, न सुने हो। अगर इस चैनल से जुड़े हुए तो बिल्कुल, और भी किसी चैनल से जुड़े होंगे तो वहां पर भी ये सारी चीजें आपको पता ही चली होंगी, ठीक है ना। तो बस देखना है कि कौन सी गेंद कैसे आ रही है और उसको डिफेंस करना है, उसको कट लगाना है या फिर उस पर फुल शॉट खेलना है। तो देखिए, देखने में पेपर बहुत इजी नहीं है, प्रश्न का लेवल भी बहुत अच्छा है और जो दो ऑप्शंस कंपलसरी दिए गए हैं वो तो अपने आप में कंफ्यूज करने वाले हैं। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि निम्नलिखित कथनों, स्थापना और तर्क पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट सही विकल्प का चयन कीजिए। ये कुल मिलाकर है। स्थापना दी गई कि पाश्चात्य समीक्षा शास्त्र से परिचित होने के बाद हिंदी आलोचना का स्वरूप बदला है। अब कृति की मूल प्रवृत्तियों एवं शाश्वत तत्वों का विवेचन होने लगा है। तो ये बात क्या है, एक तरीके से देखा जाए तो ये सही है। पहले भारतीय काव्यशास्त्र में के बरक्स अगर देखा जाए तो पाश्चात्य काव्यशास्त्र या समीक्षा पद्धति ने हिंदी आलोचना को बदला है। इसमें कृति के मूल प्रवृत्ति के साथ साथ और भी पक्षों को ध्यान में रखते हुए इसका विवेचन होने लगा। तो ये तो सही लग रहा है। बाकी पूछा गया, बताया गया कि तर्क दिया गया कि संस्कृत पद्धति पर आधारित आलोचना में केवल शास्त्रीय पक्ष, रस, अलंकार, गुण, काव्य दोष, इन पर विचार किया जाता था। अब आकर पाश्चात्य से प्रभावित होकर ये तो ये भी सही है, ठीक है। तो दोनों क्या हो गया यहाँ पर कि स्थापना भी सही है और तर्क भी सही है। एक बार आप खुद इसको अच्छे से अपने से पढ़ के देख लीजिए, बाकी आंसर जो हो गया वो आप जान गए। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि इनमें से कौन मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नहीं है? मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार, अभी पीछे ही हमने प्रैक्टिस सेट किया था तो उसमें इस तरीके के प्रश्न आए हुए थे। ऑप्शन दिया गया जैनेन्द्र, यशपाल, इलाचंद्र जोशी, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बहुत देरी के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि पूछा गया कि मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नहीं है। सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, यशपाल को माना जाता है कि ये प्रगतिवादी उपन्यासकार है, ठीक है। और मनोविश्लेषणवादी के रूप में जैनेन्द्र को भी जाना जाता है, इलाचंद जोशी, और इनके साथ एक नाम और लिया जाता है जिनका नाम है अज्ञेय। तो कौन से नहीं रहे, वो ऑप्शन बी यशपाल सही जवाब होगा।
अगला प्रश्न है कि प्रेमचंद के किस उपन्यास में विधवा समस्या है? और उपन्यास दिया गया गबन, गोदान, रंगभूमि, उपयुक्त में से एक से अधिक कोई नहीं। तो विधवा विवाह की समस्या इन उपन्यासों को अगर देखा जाए तो किसी में नहीं है, ठीक है ना। तो इसका जो सही जवाब हो गया यहाँ पर ऑप्शन ई हो गया। गबन आप लोगों ने लगभग पढ़ी, पढ़ा होगा और इसका प्रकाशन वर्ष आपके मन में आ गया होगा। इसके पात्रों का नाम जालपा इत्यादि का नाम आ जाएगा और ये आभूषण प्रियता पर आधारित है और आगे चलकर थोड़ा सा इसको हम अन्य बिंदुओं पर भी देख सकते हैं। गोदान जो कि 1936 में पूरा किसान जीवन का महाकाव्य कहा जाता है, रंगभूमि 1925 में लिखा गया और ये भी आप देखते हैं कि औद्योगिक वो उद्योग और जो भी खासतौर से उद्योग को ध्यान में रखते हुए उस समय जो प्रभाव पड़ रहा था, किसान उससे प्रभावित हो रहे थे, उसको ध्यान में रखते हुए लिखा गया। तो इसमें विधवा विवाह समस्या नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से सही जवाब हो गया ऑप्शन ई। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि जयशंकर प्रसाद के किस नाटक में तलाक और पुनर्विवाह की समस्या है? किस नाटक में जयशंकर प्रसाद के तलाक और पुनर्विवाह की बात की गई है? ऑप्शन दिया गया है स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त और दोनों जो ऑप्शन है उनमें सही जवाब है इसका ऑप्शन बी ध्रुव स्वामिनी, जो कि 1933 में लिखा गया नाटक रहा और इसमें तलाक और पुनर्विवाह की बात की गई है। अगला प्रश्न है, न जाने मैं कितनी बार आप सभी को बता चुका हूं कि आधुनिक काल में गद्य का आविर्भाव सबसे प्रधान घटना थी, ये किसका कथन है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी रामचंद्र शुक्ल। इसको बिल्कुल आप ध्यान में रखिए, बाकी को पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। इसी में आगे पढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है कि कालिदास के शकुंतला नाटक का खड़ी बोली में अनुवाद किसने किया? शकुंतला नाटक यानी अभिज्ञान शाकुंतलम का अनुवाद खड़ी बोली में किसने किया? ऑप्शन दिया गया राजा लक्ष्मण सिंह, लल्लू लाल, सदल मिश्र और उपयुक्त में से एक से अधिक कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही जवाब है कि राजा लक्ष्मण सिंह ने शकुंतला नाटक का खड़ी बोली में अनुवाद किया और कब किया था? सन 1861 ईस्वी में। हमने पिछले प्रैक्टिस सेट में देखा था आ, तो उसमें बताया गया था कि अठारह में, क्योंकि ऑप्शन वही था, लेकिन मूल रूप से आप अगर किताब पढ़ेंगे हिंदी का गद्य साहित्य तो वहां पर यही दिया गया है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो यहाँ पर प्रश्न है, उम्मीद है कि आप लोगों को पूरा प्रश्न का जो पैटर्न है वो समझ में आ रहा होगा। पूछा गया कि मोहन राकेश के किस नाटक में टूटते पारिवारिक मूल्यों का चित्रण हुआ है? मोहन राकेश बहुत ही फेमस नाटककार और तीन चार इनके ऐसे नाटक हैं जो कि हर परीक्षा में घूम फिर कर पूछे जाते रहे। तो यहाँ भी देखिए सवाल पूछा गया है थोड़ा सा घुमाकर कि कौन सा उनका नाटक है जिसमें टूटते पारिवारिक मूल्यों का चित्रण किया गया है? लहरों के राजहंस, आषाढ़ का एक दिन, पैर तले की जमीन, उपयुक्त में से एक अधिक या कोई नहीं। तो आप देख रहे हैं कि मोहन राकेश के तमाम नाटकों को आपने पढ़ा होगा। आ, सही जवाब इसका इस समय हो रहा है उपरोक्त में से कोई नहीं। पूछा जाता जाने का कारण था आधे अधूरे नाम का जो इनका नाटक है उसमें टूटते पारिवारिक मूल्यों का चित्रण किया गया है। ठीक है, तो सही जवाब इसका हो गया उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर आधे अधूरे होता तो शायद ऑप्शन में वो सही हो जाता। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है कि कौमुदी महोत्सव एकांकी किस सम्राट के काल को चित्रित करती है? ये आप देखेंगे कि रचना पिछले प्रैक्टिस सेट में आई हुई थी, यानी जो प्रैक्टिस सेट कॉमन में पढ़ा रहा हूं चार, उसमें ये आया हुआ था, एक किसी ऑप्शन में आया था। तो सबसे पहले आपके मन में आ रहा होगा कि आखिरकार इसके एकांकीकार कौन है, तो एकांकीकार हैं राम कुमार वर्मा। तो इसको नोट कर लीजिए। अब बता पूछा जा रहा है कि किस सम्राट के काल को चित्रित करती है। ऑप्शन दिया गया अशोक, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, इनमें से एक से अधिक या कोई नहीं। ठीक है ना, तो इसका जो यहाँ पर सही जवाब हो रहा है कि सम्राट चंद्रगुप्त को चित्रित करती है कौमुदी महोत्सव। ठीक है, तो इस तरीके से ध्यान में रखिए, न सिर्फ जयशंकर प्रसाद इत्यादि ने चंद्रगुप्त को केंद्र में रख के नाटक लिखा, बल्कि उनके जो समकालीन रहे रामकुमार वर्मा, जिन्होंने एकांकियों में भी चंद्रगुप्त को केंद्र में रखते हुए कुछ रचनाएं की हैं। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन प्रगतिवादी परंपरा का कहानीकार नहीं है? प्रगतिवादी परंपरा, आप देख रहे हैं कि ज्यादातर जो प्रश्न है वो कई बार प्रवृत्ति के आधार पर पूछे जा रहे हैं। तो कौन कहानीकार प्रगतिवादी नहीं? ऑप्शन दिया गया इलाचंद जोशी, यशपाल, रांगेय राघव, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसके पहले इसी टाइप का मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार के तौर पर आया हुआ था, तो इलाचंद जोशी इसका सही जवाब होगा, क्योंकि ये इनका संबंध किससे रहा है? मनोविश्लेषण से रहा है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। ठीक है ना, इसी तरीके से आपको हल करना है पूरा। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है यहाँ पर पूछा गया कि जिंदगी और गुलाब के फूल यह प्रसिद्ध कहानी संकलन किसका है? तो तुरंत आपका दिमाग गड़बड़ गड़बड़ काम करना शुरू कर दिया होगा कि आखिरकार जिंदगी और जोंक ये सब तो पढ़ा, लेकिन जिंदगी और गुलाब के फूल किसका कहानी रहा है? आप ऑप्शन यहाँ पर दिया गया कि मन्नू भंडारी, कृष्णा सोबती, शिवानी, उपयुक्त में से एक से अधिक कोई नहीं। तो तुरंत आपका दिमाग काम करना शुरू कर दिया होगा कि आखिरकार हमने यार बहुत कहानी पढ़ी, लेकिन इसमें तो जिसका पढ़ा था उषा प्रियंवदा, उनका है ही नहीं। तो सही जवाब हो गया उषा प्रियंवदा, होना चाहिए था लेकिन नहीं है। तो उपयुक्त में से कोई नहीं, इसका क्या है? सही जवाब है। ठीक है, बाकी सही आंसर आपने देख लिया ई है, लेकिन जिंदगी और गुलाब के फूल कहानी संकलन किसका है? उषा प्रियंवदा का है। उषा प्रियंवदा की एक बहुत ही बेहतरीन कहानी वापसी।
अगला प्रश्न जो कि न जाने कितनी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, यहाँ पर भी वही पूछा गया है। बीपीएससी वालों ने बस एक ही काम किया है कि ऑप्शन में दो खिलाड़ियों को रख दिया है, बाकी कुछ उन्होंने नया काम नहीं किया इसमें। और यही दोनों आपको क्या कर रहे हैं, भ्रमित कर रहे हैं। और बाकी जो क्वेश्चन है अलग अलग परीक्षाओं में आए हुए क्वेश्चन को यहाँ पर रख लिया गया है। देखिए पूछा गया कि प्रताप नारायण मिश्र और बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी गद्य साहित्य में वही काम किया जो अंग्रेजी में एडिसन और स्टील ने किया, यह विचार किसका है? तो तुरंत आप बता देंगे कि सही जवाब है ऑप्शन बी, रामचंद्र शुक्ल ने। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न पूछा गया कि निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत किसका है? निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत किसका है? अरस्तु, क्रोचे, इलियट। ठीक है, तो हमें बता देना है कि सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, इलियट ने दिया था निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि साहित्य का उद्देश्य विरेचन किसने माना है? तो विरेचन का सिद्धांत किसने दिया? अरस्तु दिया। ठीक, ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो गया। अगला प्रश्न है कि भरत मुनि के रस सूत्र की अनुमितिवाद पर आश्रित व्याख्या किस आचार्य की? भट्ट लोल्लट, अभिनवगुप्त, भट्टनायक, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अनुमितिवाद की जब भी बात की जाएगी तो आपके दिमाग में कौन से आचार्य आने चाहिए? शंकुक। शंकुक ने अनुमितिवाद दिया था। तो यहाँ पर देखिए सही जवाब हो गया ऑप्शन ई, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि संस्कृत के किस आचार्य ने विशेषो गुणात्मा सूत्र के आधार पर रीति और गुण में अभेद माना है? तो विशेषो गुणात्मा जैसे आप देखेंगे आपके मन में तुरंत आ जाना चाहिए कि वामन होना चाहिए। तो इसका सही जवाब क्या हो गया यहाँ पर? ऑप्शन ई इसका सही जवाब हो गया, उपयुक्त में से कोई नहीं। जितने भी नाम दिए गए हैं सब यहाँ फालतू में ही दिए गए हैं। चलते हैं आगे बात करते हैं। जो प्रश्न है कि नामवर सिंह को उनकी किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? एक चीज आप देखेंगे कि दो तीन सवाल साहित्य अकादमी ज्ञानपीठ पुरस्कारों पर रिलेटेड आया हुआ है। जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं एक बार वो पुरस्कारों को जरूर देखकर जाएंगे, किसी भी तरीके का पुरस्कार हो। नामवर सिंह को उनके किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? ऑप्शन दिया गया छायावाद, इतिहास और आलोचना, कविता के नए प्रतिमान, उपयुक्त में से एक से अधिक कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन सी, कविता के नए प्रतिमान पर उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। सुमेलित करना है, सुमेलित वाला प्रश्न यहाँ पर कि एक तरफ प्रवर्तक हैं, दूसरी तरफ संप्रदाय है। तो रस संप्रदाय भरत, ध्वनि संप्रदाय आनंदवर्धन, कुंतक वक्रोक्ति, वामन रीति संप्रदाय। तो इस तरीके से देखा जाए तो ए का चार, बी का एक और सी का दो और डी का तीन, तो चार एक दो तीन होना चाहिए। हम देख लेते हैं किसमें, ऑप्शन बी इसका क्या हो गया, सही जवाब हो गया चार एक दो तीन, यानी सेवेंटी सेवन का सही आंसर हो गया बी हो गया। अगला प्रश्न है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अठहत्तर।
क्रोचे के अभिव्यंजनावाद को वक्रोक्ति सिद्धांत का विलायती संस्करण किसने कहा था? पाश्चात्य काव्यशास्त्र पढ़ेंगे तो क्रोचे ने अभिव्यंजनावाद दिया था, लेकिन उसी का उसी का विलायती संस्करण वक्रोक्ति सिद्धांत को कहा गया। वक्रोक्ति सिद्धांत का विलायती संस्करण कहा गया अभिव्यंजनावाद को। इस कथन को थोड़ा सा हमें ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। किसने कहा? ऑप्शन दिया गया है श्याम सुंदर दास, नंदुलारी वाजपेयी, गुलाब राय, एक से अधिक कोई नहीं। तो देखिए सही जवाब हो गया ऑप्शन ई, कोई नहीं। किसने कहा? सही जवाब है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कई जगह ऑप्शन में रह भी रहे हैं और कई जगह नहीं भी रहे। तो कितना महत्वपूर्ण आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना दृष्टि आपके लिए है या फिर उस उनकी हिंदी साहित्य का इतिहास, उनका जो भी हिंदी साहित्य का इतिहास है कितना जरूरी है आपके लिए पढ़ना। आप लोग उन, उसी से बहुत दूर भागते हैं, लेकिन जब से विद्यार्थी आज जुड़े हुए हैं वो लगभग मेरे प्रयासों के माध्यम से शुक्ल जी को थोड़ा बहुत पढ़ना शुरू कर दिए। चलते हैं आगे बात करते हैं। यहाँ पर पूछा गया कि स्त्री विमर्श पर आधारित तब्दील निगाहें किस लेखिका की कृति? तब्दील निगाहें पिछले कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, बहुत महत्वपूर्ण ये कृति है। किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन दिया गया है कि कृष्णा सोबती, मैत्रेयी पुष्पा, उषा प्रियंवदा और जो दो ऑप्शन है। सही जवाब इसमें मैत्रेयी पुष्पा द्वारा लिखा गया है तब्दील निगाहें। 79 का जो यहाँ पर सही जवाब हो गया ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र नामक कृति के लेखक हैं। दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र किसने लिखा? सही जवाब है ऑप्शन बी, ओम प्रकाश वाल्मीकि ने लिखा है। ठीक है, चलते हैं आगे बात करते हैं। जो प्रश्न ज्यादा डिस्कस वाला रहेगा उसी पर हम बात करेंगे। ये प्रश्न आपके लिए बिल्कुल नया है, एकदम से नया है, इसको नोट कर लीजिए। ये एक तरीके से मैं कहूँ तो बीपीएससी का पहला मौलिक प्रश्न यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है कि आदिवासी विमर्श पर आधारित आदिवासियों का संसार नामक पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन दिया गया मैत्रेयी पुष्पा, रमणिका गुप्ता, भारती मीणा, उपरोक्त में से एक से अधिक कोई नहीं। तो इसका तो सही जवाब हो गया ऑप्शन ई, कोई नहीं है। तो इसका जो सही जवाब है, जो नाम है, उसको आप नोट कर लीजिए ताकि आगे अगर बीपीएससी इसको रिपीट करता है तो जो विद्यार्थी अभी तक ध्यान देते हुए यहाँ तक इस पेपर को देख रहे हैं उनका न गलत हो, और जो छोड़कर चले गए हैं उनके लिए तो मैं कुछ नहीं कहूंगा। नाम है उस लेखिका का आशा सुषमा किस्कू, जिन्होंने इस पुस्तक को लिखा। सन 1990 में इस पुस्तक को लिखा था उन्होंने। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि संदेश यहाँ मैं नहीं स्वर्ग का लाया, इस भूतल को ही स्वर्ग बनाने आया, इन पंक्तियों के रचयिता कौन है? रामधारी सिंह दिनकर, माखनलाल चतुर्वेदी, हरिऔध, ये सब नाम दिए गए हैं, इनमें से कोई नहीं है। ठीक है, आ, इसका जो सही जवाब है मैथिली शरण गुप्त। आपने महेंद्र सिंह धोनी का नाम सुना होगा, एम एस धोनी, लेकिन मैथिली शरण गुप्त, ठीक है, ये है कि संदेश यहाँ मैं नहीं स्वर्ग का लाया, इस भूतल को ही स्वर्ग बनाने आया। बहुत ही जबरदस्त पंक्ति।
आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है कि रामधारी सिंह दिनकर को उनकी किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो आप परीक्षा से पहले साहित्य अकादमी, भारतीय ज्ञानपीठ, इन पुरस्कारों को जरूर ध्यान में रखते जाइए कि किसको किस कृति पर मिला हुआ। तो दिनकर से यहाँ सवाल पूछ लिया गया, तो यहाँ पर जो सही जवाब है इसका कि उर्वशी नामक ग्रंथ पे या फिर पुस्तक पे भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार रामधारी सिंह दिनकर को मिला था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रासो ग्रंथ छंदों का अजायब घर कहलाता है? छंदों का अजायब घर किसको कहा जाता है? सही जवाब है ऑप्शन बी, पृथ्वीराज रासो। ठीक है, अगला प्रश्न है कि कबीर उलटबासियों को विशेषज्ञ माने जाते हैं। कबीर उलटबासियों के विशेषज्ञ माने जाते हैं। इससे पहले उलटबासियां किस साहित्य में प्राप्त होती हैं? बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही अच्छा प्रश्न है पूछा गया है। सही जवाब है ऑप्शन सी, सिद्ध साहित्य। इसीलिए कई बार कहा भी जाता है कि कबीर के ऊपर नाथों सिद्धों का प्रभाव दिखाई पड़ता है। तो ऑप्शन सी इसका क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला प्रश्न है कि मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि की उपाधि किसने दी? राष्ट्रकवि की उपाधि किसने दी थी? सही जवाब है ऑप्शन ए, महात्मा गांधी ने मैथिली शरण गुप्त को कहा राष्ट्रकवि। बाकी एक और राष्ट्रकवि के तौर पर जाने जाते हैं, वो खुद से उन्होंने अपने को डिप्टी राष्ट्रकवि कहा था। किसने कहा था? आप सभी के लिए मैं प्रश्न छोड़कर आगे बढ़ रहा हूं। देखिए यहाँ पर एक तरफ कृति और रचनाकार दिया गया है, इसे हमें सुमेलित करना है। अकाल और उसके बाद जो भी बच्चे यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे होंगे उनको लग रहा होगा कि ये तो यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम से उठा लिया गया है। तो इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि कोई भी पढ़ाई अलग तरीके से हम नहीं जोड़ सकते कि ये मेरे लिए है, ये मेरे लिए नहीं है। जो विद्यार्थी बार-बार ये कमेंट्स करते हैं कि क्या ये प्रैक्टिस सेट फला एग्जाम के लिए है, तो मुझे बहुत दुख होता है कि मैं इतने देरी से पक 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 बोलता हूँ, सब चीज़ों को बताता हूँ, फिर भी इन विद्यार्थियों को बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है कि ये मेरे लिए है कि नहीं। जब यही नहीं पता होगा कि ये मेरे लिए है कि नहीं है, तो फिर आप एग्जाम में बैठने के हकदार बिल्कुल नहीं। इसलिए हर प्रैक्टिस सेट और हर परीक्षा को अपना मानकर चलते रहिए। बांट कर देखना रहता तो बहुत आसान होता, बांटा ही नहीं जा सकता है। चलिए आगे बढ़ता हूँ, कई बार बहुत भावुक सा हो जाता हूँ। अकाल और उसके बाद यहाँ पर मिला लेते हैं चार, नागार्जुन का हो गया। कलगी बाजरे की जो कि अज्ञेय, गीत फरोश भवानी प्रसाद मिश्र, ब्रह्म राक्षस मुक्तिबोध, ये तो आपने मिला लिया। हम प्रश्न में देखेंगे कि कौन सा सही है। ए का चार अगर जिसमें होगा तो सही हो जाएगा, सही जवाब हो गया ऑप्शन बी यहाँ पर। अगला प्रश्न है कि एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है, एक तीसरा आदमी भी है जो न रोटी बेलता है न रोटी खाता है। धूमिल की किस कविता से?
और संयोग की बात यह है कि इस चैनल पर धूमिल की यूजीसी नेट में जो भी कविताएं लगी हुई हैं पूरी आपको मिल जाएंगी और आप प्रसन्नचित्त हो जाएंगे कि ये जो प्रश्न है यहीं से एकदम से उठा लिया गया है। हालांकि इसका जो सही जवाब है उपयुक्त में से कोई नहीं है, तो आपके मन में तुरंत आना चाहिए कि हमने तो पढ़ाया था रोटी और संसद नाम से धूमिल की कविता है, उसी की ये सब पंक्तियां ली गई हैं। एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो सही उत्तर है वो किस पुस्तक से लिया गया है, रोटी और संसद से, लेकिन प्रश्न के अनुसार सही जवाब हो गया ई आंसर सही हो गया। तो इसी तरीके से जितना वक्त आप देंगे उतना ही आपको फायदा होने वाला है। बाकी मेरी तो कोशिश यही रहती है कि आप अपने जीवन में बहुत ही इस चैनल से कुछ पाएं और आगे बढ़ें। अगला प्रश्न देखिए, एकदम से हूबहू आज के जो हमने प्रैक्टिस सेट नंबर चार, कॉमन प्रैक्टिस सेट नंबर चार किया था, वहीं से उठा लिया गया। कमलेश्वर द्वारा रचित कहानी नहीं है। एक और जिंदगी, राजा निर्वंशिया, मांस का दरिया, उपरोक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अब हमें बताना है कि कौन सी कहानी जो है वो कमलेश्वर की नहीं है। तुरंत आप बता देंगे, ऑप्शन भी नहीं चेंज किया है इसमें, वही प्रैक्टिस सेट से एकदम उठा लिया है। और इसके क्या हो गए, मोहन राकेश इसके हो गए कहानीकार। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि चंद्रगुप्त नाटक में दृश्यों की कुल संख्या है। चंद्रगुप्त नाटक में दृश्यों की कुल संख्या कितनी है? सही जवाब हो गया इसका ऑप्शन बी, चौवालीस दृश्यों की संख्या मानी गई है चंद्रगुप्त नाटक में। अगला प्रश्न है कि शेखर एक जीवनी उपन्यास के नायक के चरित्र की प्रमुख विशेषता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न मुझे लगा। और देखिए जो भी शेखर एक जीवनी का नायक है उसका जस्ट उल्टा पूरा इसमें दिया हुआ है कि उसमें विनम्रता है, भावुकता है, उदारता है। इसमें बिल्कुल उसके अंदर ये सारी चीजें हैं ही नहीं। सही जवाब हो गया ऑप्शन ई, उपयुक्त में से कोई नहीं। विनम्रता नहीं है बल्कि वो विद्रोही स्वभाव का है, क्रांतिकारी भी है, ठीक है। तो क्या हो गया इसमें से सी ई आंसर उसका सही हो गया। अगला प्रश्न है यहाँ पर, महामाया हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस उपन्यास की पात्र है? तो आपको लग रहा है कि आप नवीं दसवीं के लेवल का पेपर हल कर रहे हैं या फिर यूजीसी नेट के लेवल का हल कर रहे हैं? आप खुद इस चीज को महसूस कर रहे होंगे, क्योंकि उसमें बता दिया गया है कि आपका जो पेपर का स्तर होगा वो स्नातक स्तर का या फिर स्नातकोत्तर स्तर का हो सकता है। महामाया आप बाणभट्ट की आत्मकथा में पढ़ेंगे। सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, बाणभट्ट की आत्मकथा में महामाया। और प्रैक्टिस सेट में भी कई जगह आ चुका है। गैंग्रीन कहानी के लेखक हैं, गैंग्रीन कहानी के लेखक जिसको कि हम दूसरे नाम से रोज नाम से भी जानते हैं। तो जो लेखक है उनको उन, उनको आपकी आंखें खोज रही होंगी और बिल्कुल सही जवाब हो गया उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन है? अज्ञेय, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय।
अगला प्रश्न है कि बहुत कम कहानी लिखकर भी सर्वाधिक लोकप्रियता प्राप्त कहानीकार इनमें से कौन है? बहुत कम कहानी लिखकर भी सर्वाधिक लोकप्रियता प्राप्त कहानीकार कौन है? तुरंत आप बता देंगे कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी, जिन्होंने कि सिर्फ तीन कहानियों को लिखकर हिंदी कहानी के इतिहास में अपने को अमर कर लिया। वो तीन कहानियां कौन सी हैं, मेरे गंभीर विद्यार्थी कमेंट्स कर कर जरूर बताएंगे। आपके लिए मैं होमवर्क दे दिया। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, प्रजातंत्र और लोकतंत्र के नाम पर हमारे चारों ओर फलने फूलने वाली राजनीतिक संस्कृति के प्रतिनिधि पात्र वैद्य जी किस उपन्यासकार की सृष्टि है? देखिए, पूछना तो चाह रहा है बस वैद्य जी को, लेकिन पूरा एकदम से घुमा फिरा कर प्रश्न लंबा बनाया गया है और ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इसी तरीके के प्रश्न परीक्षाओं में आने चाहिए। तो ये तो जो सही जवाब होना चाहिए था वो है राग दरबारी। वैद्य जी का नाम किसमें आता है? राग दरबारी, जो कि श्रीलाल शुक्ल का उपन्यास है। सही जवाब हो गया उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है कि अमृतलाल नागर का कौन सा उपन्यास महाकवि सूरदास पर आधारित है या फिर उनकी जीवनी पर आधारित है? सही जवाब हो गया खंजन नयन। अगला प्रश्न है कि जिसे संसार दुख कहता है वही कवि के लिए सुख है। धन और ऐश्वर्य, रूप और बल, विद्या और बुद्धि, ये विभूतियां चाहे संसार को कितना ही मोहित कर लें, कवि के लिए यहाँ जरा भी आकर्षण नहीं। यह कथन गोदान के किस पात्र का है? तो सही जवाब यहाँ पर है कि गोदान के किस पात्र ने कहा? ऑप्शन ए है मेहता का ये यहाँ पर कथन है। ठीक है कि जिसे संसार दुख कहता है कवि के लिए वही क्या है? सुख है। अब ये कवि लोग इस चीज को आ, समझ सकते हैं कि ये बात कितनी सही है। अगला प्रश्न है कि देवसेना जयशंकर प्रसाद के किस नाटक की पात्र है? देवसेना। ऑप्शन दिया गया अजातशत्रु, ध्रुवस्वामिनी, स्कंदगुप्त और दो जो ऑप्शन है पहले से ही। तो किस पात्र की है? सही जवाब हो गया यहाँ पर स्कंदगुप्त से जुड़ी हुई पात्र है देवसेना। लघु मानव की महत्ता को किसने प्रतिपादित किया है? एक निबंध इन्होंने लिखा लघु बहाने के, लघु मानव के बहाने हिंदी कविता। सही जवाब है ऑप्शन बी विजय देव नारायण शाही। और शाही जी को जब भी मैं देखता हूं तो मुझे सप्तक याद आ जाता है। आप बताइए कि किस सप्तक में है, हो सकता है पूछा जाए। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस लेखक के निबंध ललित निबंध विधा के प्रस्थान बिंदु बने? कुबेरनाथ राय, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्या निवास मिश्र, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखा जाए तो ये तीनों जो नाम है यहाँ, तीनों नाम किससे जुड़े हुए हैं? ललित निबंधों से जुड़े हुए। इसमें कोई इसमें डाउट नहीं है, चाहे कुबेरनाथ राय हो, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्या निवास। लेकिन प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा रहा है कि प्रस्थान बिंदु यानी जहां से शुरुआत हो, तो सही जवाब हो गया ऑप्शन बी हजारी प्रसाद द्विवेदी। बहुत माइनर यहाँ पर अंतर आपको दिखाई पड़ रहा है, ठीक है ना। बहुत सारे विद्यार्थियों को लगेगा कि डी ऑप्शन सही होगा, लेकिन सही जवाब क्या हो गया? Option B.
अब देखिए जो आगे का प्रश्न है वो पैराग्राफ पे आधारित है, जिसमें कि राष्ट्रीयता इत्यादि के बारे में बातचीत की गई है। पैराग्राफ लंबा चौड़ा है, मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा। आ, इसका जो डायरेक्ट आंसर हो सकता है, जैसे मैं 102 वाले प्रश्न का आंसर आपको बता सकता हूं कि अभिव्यक्ति शब्द का अर्थ क्या है। अभिव्यक्ति शब्द का अर्थ क्या है यहाँ पर, तो इसका जो सही जवाब है कि प्रकट करना। जैसे मैं आपके सामने क्या कर रहा हूं, अपने लेक्चर को अभिव्यक्त कर रहा हूं। अब ये कितना आपको संप्रेषित हो रहा होगा ये आप सभी कमेंट्स कर कर बताएं, क्योंकि मेरा काम जो है अभिव्यक्त करना, और जब कोई चीज़ संप्रेषित हो, होती है तभी ये माना जाता है कि आपकी अभिव्यक्ति भी ठीक है। अगर संप्रेषित नहीं हो रही है तो कहीं ना कहीं हमारी अभिव्यक्ति में कुछ कमी है। चलिए, प्रकट का विलोम क्या होगा, इसमें यह पूछा गया प्रकट का विलोम क्या है, गुप्त, पारदर्शी, सूक्ष्म, एक से अधिक क्या क्या है इसमें, ठीक है। तो इसका जो यहाँ पर सही जवाब हो जा रहा है कि प्रकट का हो जाएगा गुप्त। नदी का पर्यायवाची शब्द नहीं है, नदी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ऑप्शन दिया गया तरंगिणी, ईला, तटनी और फिर ये जो दो ऑप्शन है। इसका जो यहाँ पर सही जवाब है ईला। ईला का अर्थ धरती से जुड़ा है, यानी नदी का ये नहीं है, ठीक है। या फिर ईला सरस्वती को भी कहा जाता है। इसको मैं कंफर्म करके आपको बता दूंगा कमेंट्स में, हो सकता है कुछ विद्यार्थी इसको जानते भी हों, ठीक है। नदी का पर्यायवाची इसमें से ईला नहीं, बाकी आप देख रहे हैं कि तरंगिणी, तटिनी नदी का पर्यायवाची है। और जो गद्यांश से पूछा गया कि उसका आशय क्या रहा है, तो जब गद्यांश आप पढ़ेंगे तभी बता पाएंगे। आपको ध्यान में रखना है कि एक गद्यांश भी आएगा जिसमें कि पांच प्रश्न रहेंगे। गुणवाचक विशेषण नहीं है, पतला, चौगुना, घना और ये दो ऑप्शन। अब इसमें गुणवाचक विशेषण आप जानते हैं कि चार प्रकार के होते हैं, तो उसमें से कौन गुणवाचक, इसमें कौन नहीं है, तो सही जवाब हो गया चौगुना। ये क्या है, संख्यावाचक विशेषण। एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ है, एक आंख से देखना, बराबर मानना, कम दिखाई देना, बारीकी से देखना। और ये अगर कहा जाता है कि एक आंख से देखने का मतलब कि बराबर मानना, इसीलिए कई बार आपने व्यवहारिक जीवन में सुना हुआ कि वो दो आंखों से देखता है, ठीक है ना। जैसे मैं आप सभी को एक आंख से देखता हूं, मतलब बराबर मान के चलता हूं, और हर परीक्षा को भी एक आंख से ही देखकर चलना चाहिए। अगला प्रश्न है कि किस शब्द में दीर्घ स्वर संधि नहीं है, दीर्घ स्वर संधि किसमें नहीं है हमें बताना है। तो तुरंत आपके दिमाग में आ गया कि महोत्सव तो दीर्घ स्वर संधि में नहीं है, बाकी जितने भी हैं वो सब हैं। तो 108 तक हम लोग पहुंच गए, 12 क्वेश्चन और बचे हुए हैं, चलते हैं जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि मैंने रमेश को मारा था, वाक्य में भूतकाल का कौन सा भेद है, यानी व्याकरण का पोर्शन भी अच्छे से पढ़कर जाना है तभी अच्छा कर पाएंगे आप। तो मैंने रमेश को मारा था, भूतकाल में क्या रहा है, सामान्य भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल।
आ, आपको लग रहा होगा कि मैंने इस पे कभी नहीं पढ़ाया, पढ़ाया है। सी यू ई टी की परीक्षा के दौरान मैंने ये सब पढ़ा चुका है। तो अब समय नहीं है आपके पास तो देख लीजिए, आप थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए। यहाँ पर देखिए सही जवाब क्या हो गया, ऑप्शन बी पूर्ण भूतकाल। मैंने रमेश को मारा था, यह क्या हो गया, पूर्ण भूतकाल हो गया। मनोज पुस्तक पढ़ता है, वाक्य में वाच्य है। मनोज पुस्तक पढ़ता है, तो कौन सा वाच्य है, कर्मवाच्य, कर्तृवाच्य, भाववाच्य, या फिर ये जो दो ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो सही जवाब है ये क्या है कि मनोज पुस्तक पढ़ता है, कर्तृवाच्य। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि द्वंद्व समास का उदाहरण है। द्वंद्व समास जिसमें दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। ऑप्शन दिया गया प्रतिदिन, भूखा प्यासा, बेकाम, ये सब। तो इसका सही जवाब क्या हो गया, ऑप्शन बी भूखा प्यासा, दोनों पद क्या है इसमें प्रधान है। और ऊपर का आपके मन में आ गया हो कि अव्ययी भाव समास है, नीचे का भी अव्ययी भाव समास है, दोनों ठीक है, लेकिन ये क्या हो गया, द्वंद्व समास। देख रहे हैं कैसे घुमाकर सवाल पूछा गया है, इसलिए ये टर्निंग वाली पिच है, इसको आराम से पढ़ना है और सॉल्व करना है। चट मंगनी पट ब्याह, मैं एक दिन अभी जिस पेपर पे हम बात कर रहे हैं इस पेपर में जितने बच्चे सेलेक्ट हुए, सेलेक्ट होने के बाद बिहार के जो चीफ, जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने इस शब्द का प्रयोग भी किया था कि नौकरी मिल गई है, चट मंगनी पट ब्याह। आप लोगों ने देखा भी होगा, शायद ये उन्हीं से प्रभावित होकर प्रश्न बीपीएससी वालों ने बना दिया होगा। इसका मतलब क्या होगा चट मंगनी पट ब्याह का? तो ऑप्शन दिया गया शीघ्र विवाह होना, अड़चन दूर करना, तत्काल कार्य होना, और नीचे जो दो ऑप्शन दिए गए, तो क्या जो आप समझ रहे हैं वही है? बिल्कुल नहीं। सही जवाब है ऑप्शन सी, तत्काल कार्य होना। शीघ्र विवाह होना बिल्कुल नहीं है यहाँ पर, ठीक है, वो तो केवल अनुवाद कर दिया गया हिंदी में, तो तत्काल कार्य होना। अगला प्रश्न है कि अनल अनिल श्रुति सम भिन्नार्थक शब्दों के अर्थ हैं। अनल मतलब क्या है, अनिल मतलब क्या है, ठीक है। तो देखिए दिया गया अग्नि, वायु, हवा, पानी, जल, आकाश, और दो ऑप्शन ये दिए गए हैं। तो सही जवाब हो गया इसका ऑप्शन ए, अनल का मतलब अग्नि, जिसको आग भी कहते हैं, अनिल मतलब वायु। तो जोड़कर श्रुति सम भिन्नार्थक शब्दों को भी आप ध्यान में रखिए। अगला प्रश्न है, कुछ व्याकरण से यहाँ पर सवाल आए हुए हैं जिसके बारे में हमने बहुत पहले आप सभी को आगाह किया था कि तैयार करके रख सकते हैं। वाक जाल का संधि विच्छेद होगा, वाक जाल, तो सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, वाक प्लस जाल, और जाकर तीसरा वर्ण हो जाता है, इसमें व्यंजन संधि भी है, ये सारी चीजें आपके मन में आनी चाहिए, ठीक है। तो 115 का क्या हो गया, बी हो गया। अप्रत्यय से युक्त शब्द नहीं है, कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें अप्रत्यय नहीं लगा है? मौन, शैव, कुलीन, या फिर एक से अधिक या कोई नहीं। तो इसका जो यहाँ पर सही जवाब है कि कुलीन जो है इसमें अप्रत्यय नहीं लगा है, इसमें इन प्रत्यय का प्रयोग किया गया है, इस तरीके से सही जवाब हो गया ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न है कि अशुद्ध वाक्य है। आज दिन सबसे अच्छा है, मैं प्रातः काल के समय घूमने जाता हूँ, तुम्हें इतनी देर क्यों हुई, उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर ये। तो इसमें से अशुद्ध वाक्य हमें बताना है। अक्सर पूछा जाता है कि शुद्ध वाक्य क्या है, लेकिन यहाँ पर देखिए सवाल पूछा गया कि आप अशुद्ध को ही बताइए। तो सही जवाब हो गया यहाँ पर ऑप्शन बी, क्योंकि जब प्रातः काल दिया गया है तो ये सब समयों में नहीं बताना चाहिए था। ठीक है, मैं प्रातः काल घूमने जाता हूँ, तो ये हो गया ऑप्शन बी। चलते आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, जल्दी ही हम अपनी मंजिल तक पहुंचने वाले हैं। पूछा गया कि अस्पताल में मरीज की मृत्यु हो जाने के बाद जब डॉक्टर इलाज के लिए आया, लोगों ने कहा, क्या कहा? का वर्षा जब कृषि सुखानी, ओस के चाटे प्यास नहीं बुझती, न कार्य में तुती की आवाज, और ये। तो लोगों ने यही कहा होगा कि का वर्षा जब कृषि सुखानी, जब मृत्यु हो गई तो फिर क्या मतलब है आने का। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन ए। पूछा गया कि द्विगु समास का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? द्विगु समास, देखिए समास पहले अलग ढंग से पूछे जाते थे, लेकिन अब देखिए चेंज हुआ है थोड़ा सा। मोहन के घर के निकट चौराहा है, तुम बेखटके आ सकते हो, विक्रमादित्य के दरबार में बहुत से विद्वान थे। तो इसमें द्विगु समास कौन है? द्विगु समास क्या होता है? संख्यावाची होता है, इसीलिए प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन ए। ठीक है, कि मोहन के घर के निकट चौराहा है। किस वाक्य में प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग हुआ है? प्रेरणार्थक मतलब कि कोई काम करने के लिए जब आपको कोई प्रेरित करे, मोटिवेट करे, ठीक है, तो उसको प्रेरणार्थक क्रिया कहा जाता है। जिसे मेरे हाथ खुजलाते हैं, पिता पुत्र से पत्र लिखवाता है, लड़का अपने को सुधार रहा है, या फिर कौन? तो इसका जो यहाँ पर सही जवाब हो गया कि पिता पुत्र से पत्र लिखवाता है, ऑप्शन बी, क्योंकि वो उसको पत्र लिखने के लिए प्रेरित कर रहा है। तो इस तरीके से हमने कुल 80 प्रश्नों पर चर्चा की, विचार किया और देखा कि जो अभी तक हम प्रैक्टिस सेट करते आ रहे हैं हिंदी व्याकरण के पोर्शन को छोड़ते हुए, जो भी प्रश्न आप यहाँ पर देखें वो एकदम सही दिशा में आप चल रहे हैं, तो निश्चित तौर से आपको लाभ मिलेगा। मैंने पीछे के जो भी कुछ परीक्षाएं हुई थी M P P S C Jharkhand के लिए, उसमें हिंदी व्याकरण से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज डाली हुई थी, आप उनको देख सकते हैं, क्योंकि समय कम है, जितना समय आपके पास है उतना ही मेरे पास भी है। तो हम सभी को मिलकर पढ़ना है, जहाँ भी आपको मैटर मिले उसको देखिए और फिर पढ़ना शुरू कर दीजिए। सारी चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं, आप खाली हाथ नहीं लौट सकते। तो उम्मीद है कि सारी चीज़ें आपको अच्छी लगी होंगी, समझ में भी आई होंगी। कमेंट्स कर कर जरूर बताइए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।